28 मार्च 2022 आज दूसरा दिन है पीईटी एग्जामिनेशन ऑफ FORESTOR का, जो कि APSSB कंडक्ट करा रही है। तो दूसरा जो डे है वो किस तरीके से रहेगा, फर्स्ट डे के एक्सपीरियंस से मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, जहाँ तक मेरे को इन्फॉर्मेशन पता चला कि दो बैचों में जो टेस्ट है वो लिया जा रहा है। एक सभी को बुलाया तो मॉर्निंग छः बजे जा रहा है, पर छः से सात बजे, पर दो बैचों का टेस्ट लिया जा रहा है फर्स्ट डे के अकॉर्डिंग। उसको दो बैच में बांट दिया जा रहा है। टोटल नंबर जितने भी हो चार सौ, लगभग चार सौ, साढ़े चार सौ लोग डेली कॉल किए जा रहे हैं। उसमें से दो बैच में मतलब हाफ हाफ कर दिया जा रहा है, हाफ हाफ कर दिया जा रहा है। तो जो पहला बैच है वो नौ बजे करीब स्टार्ट होता है और नौ बजे से उसको पीटीसी का जो पुलिस ट्रेनिंग सेंटर है उसका जो कॉलोनी है उसका लगभग तेरह राउंड, तेरह राउंड लगाना पड़ता है और each round is almost two kilometre. तो थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स समथिंग इस तरीके का है। हाफ राउंड, थर्टीन राउंड पूरा नहीं होता है, हाफ राउंड इस तरीके का लगाया जाता है। तो नौ बजे से चार घंटे आप पकड़ लो। उसके बाद फिर दूसरा जो बैच होगा वो लगभग सेकेंड हाफ में होता है। तो जो भी मॉर्निंग में पहुंचते हैं लोग उनको ये ध्यान रखना है कि अपना डाइट, खाना पीना का इंतज़ाम करके जाए, प्रॉपर खाना पीना अपना जो शरीर के लिए जो ज़रूरत है उसको लेके जाएं और मेंटेन करें, क्योंकि मॉर्निंग वाले तो उनको टाइम मिल जाता है, मतलब उनको वो मेंटली प्रिपेयर रहते हैं कि नौ मॉर्निंग में जाना है और मॉर्निंग में हो जाना है। तो जिन बच्चों का मॉर्निंग में हो गया वो तो मेंटली प्रिपेयर थे मॉर्निंग में होना है, लेकिन जो बच-, जिन बच्चों का नहीं हुआ है, सेकेंड हाफ में होता है, तो वो बहुत ज़्यादा रिस्क, रिस्की हो जाता है, क्योंकि अगर वो उन्होंने अच्छा प्रॉपर अपना खाना पीने का नहीं देखा तो फिर आपको वॉकिंग में प्रॉब्लम होगी। तो टोटल कल अप्रॉक्सीमेटली 450 के आसपास बच्चों ने पीटी एग्जामिनेशन में अपीयर करा था, पर उसमें से 300 कुछ सेलेक्ट हुए हैं, मतलब कि ऑलमोस्ट 100 बच्चे आउट हो गए। तो वो आउट किस तरीके से हो रहे हैं, वो लैक ऑफ प्रैक्टिस की वजह से, ऊपर से धूप की वजह से, क्योंकि सबने प्रैक्टिस किया है मॉर्निंग में, और मॉर्निंग में ना होकर, क्योंकि ये 9 बजे से भी अगर होता है तो धूप बहुत बढ़ जाती है और दोपहर वालों को तो और ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो काइंडली इस चीज़ों का ध्यान रखें। जहाँ तक मुझे इन्फॉर्मेशन मिला मैंने आपको बता दिया है, और अपने आप को जो भी चलने का तरीका आपने डेवलप किया है उसको थोड़ा सा ध्यान में रखिए। कुछ टाइम आपको जल्दी चलना पड़ेगा, अदरवाइज़ आप 4 आवर्स में कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। और अगर आप ज़्यादा तेज़ भी चलते हैं तो आप और डिहाइड्रेट होने के चांसेस है, बेहोश होने के चांसेस हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं इस चीज़ का। तो अपने नर्व्स पे कंट्रोल रख के आपको चलना होगा। जहाँ पे तेज़ चलने की ज़रूरत है तेज़ चलिए, फिर अपने आप को काम करिए। इस तरीके से चार घंटों में आप आराम से अपना गोल अचीव कर सकते हैं। और जो तरीका है उनका बहुत अच्छे तरीके से करा है उन्होंने। आपके चेस्ट पे एक बारकोड देते हैं और उसके बाद पैरों में आपको सेंसर लगा रहता है। जैसे ही आप वन लैप कंप्लीट करते हैं, वो जो कॉलोनी है जो टू किलोमीटर का आपको एक लैप जो है टू किलोमीटर का है, उस टू किलोमीटर के लैप जैसे कंप्लीट होता है तो वहाँ सेंसर आपको डिकोड कर देता है कि एक लैप कंप्लीट हो गया। तो सारा कुछ डिजिटलाइज है। तो इसमें आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि सब कुछ आपका डिजिटल, डिजिटली नोट हो रहा है, तो कोई चिंता की भी ज़रूरत नहीं है कि आपको काउंट करना हो, लैप क्या कितना लैप हो गया, भूल गए या जो भी है, आप आराम से कर सकते हैं। तो जो भी आज बच्चे जाने वाले हैं और कल जाने वाले हैं, आपका जो भी टेस्ट देने वाले हैं, उनको मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। और होप करता हूँ कि ये वीडियो से आपको थोड़ा बहुत कुछ समझ में आया हो, ताकि आप लास्ट मिनट जो आपका अप्रोच है उसको सही ढंग से कर पाएँ। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.